आजादी की 76 वी वर्ष गाठ पर सेक्ट 7 में अलपसंख्यक एक्ता वेलफेर एंड एजुकेशन सोसाइटी द्वारा शान के साथ तिरंगा फेराया गया आजादी की 76 वी वर्ष गाठ देश भर में हर्श्वा उल्लास के साथ मनाई गई जगा जगा द्वजा रोहन के साथ वी भी नायुजन भी किये गए इसी कड़ी में सेक्टर साथ में अलपसंख्यक एक्ता वेलफेर एंड एजुकेशन सोसाइटी द्वारा द्वजा रोहन किया गया शेत्री पार्षत लक्षिपती राजु यहां विशेश रूप से शामिल रहे यहां अलपसंख्यक एक्ता वेलफेर एंड एजुकेशन सोसाइटी की अध्यक्ष शम्शुल खान भी प्रमुकुरूप से शामिल रहे भारत माता के तैली चित्र पर सरप्रथम माल्यार पन्व पूजन अर्चन के पस्चात विधिवत ध्वजा रोहन कर रास्ट्रगान प्रस्तुत किया गया इस मौके पर उत्कृष्ट कारे करने वाले सम्मानित भी किये गये मुख्य अतिती रहे लक्ष्णिपती राजु को सोसाइटी के अध्यक्ष शम्शुल खान ने पुश्पगुच बेट कर सम्मानित किया गया वहराल हर्चार उल्लास के साथ सोसाइटी द्वारा ध्वजा रोहन कर आजादी का पर्व मनाय गया ग्रेने सीन निव्स के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट प्रदिकारी शम्शुल खांजी भाई अवान भाई कुटव भाई अराज भाई जावित भाई आसिद भाई अफ्रोज तो नहीं है अर्शद भाई में दोस्ट शब्धिर खान रोजा भाई जिंजी और आजया मालम और भाई की लोगते हैं कोई दील में रहे तो इसी क्यान और उपस्तित सभी मेरको अनुदीच में समीधी लोग मिले थे अभी बोले कि राजीबाई हम लोग मैं समीधी गटन कर रहे हैं चर्चा हुआ का हम लोग का तो मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि अपन भी चाह